लखनव शहर में इन दिनों 21 लाक रुपई की साड़ी की चर्चा हर किसी की जुबान पर है बता दें कि इसकी कीमत 21 लाक नहीं बलकि उससे भी जादा है इस साड़ी की कुल कीमत 21,09,000 रुपई है दुकान के मेनेजर की अनुसार इस साड़ी को दुबाई की एक महिला खरीद भी चुकी है यह सारी औरेडी बिख चुकी है और यह हमारे एक दुबाई की कस्टमर है जिर में लिल्डी है और उनका एक और सारी का ओर्डर है जो के बनने में है वो भी जल्दी आ जाएगी बनके और बाकी हमारी कोशिश यही रहती है कि चिकटकारी जो के सिर्फ लखनों की कला है यह पूरे दुणिया में फैल जाए और इसकी एक अलग ही पहचान हो जाए जो के है अभी भी लेकिल अभी पूरी दुणिया में इतनी जादर नहीं है इस सफेद रंकी चमचमाती हुई साड़ी को लखनों की शाही साड़ी कहीं तो गलत नहीं होगा क्योंकि इस साड़ी को बनने में दो साल का वक्त लगा है इसमें चिकन के 32 टाकों में से उन टाकों का इस्तमाल किया गया है जो अब विलुप्त हो चुके है या जिसे अब बेहत कम ही कारिगर जानते हैं यह साल में एक बिल्कुली म्यूजियम पीस समझे बना है यह उसी तरह से है कि जैसे आप कोई बहुत कॉस्ट्ली प्रिंटिंग ले लीजे अब हुसेट की प्रिंटिंग करोलों में बिक्ती है उसी तरह से या आप और भी प्रिंटिंग ले ले लीजे आटिस्स की जो करोलों में बिक्ती है तो यह भी एक पीस ओफ आर्ट है जो करोलों का तो नहीं इसके खीमत लगभग 21,00,000 के आई है तो क्या कुछ खासियत है ऐसी इस चारी में जो इसकी कीमत अख तक लाति है इसकी खासियत है कि एक तो इस पर बहुत लग गया है बनाने में इसको और इसको जो बना रहे है जो चिकन कारी के कारीक revisit है जसके हाध की सफाई होते हो चुटकी कहई लाती है तो बहुत ही खास चुटकियां जो हैं वही उतार पाती है इसको और इसको बनाने में काफी टाइम लग जाता है आँखों में खास तोर से बहुत स्ट्रेंड पड़ता है तो उसका भी ख्याल रखना पड़ता है यही नहीं इस साड़ी में क्रिस्टल्स लगे हुए है जो रात की अंधेरे में भी इतने चमकते हैं कि घने अंधेरे में भी यह साड़ी और इसकी डिजाइन साफ नजर आ जाएगी इसको बनाने में तो लेकिर चिकन कारी तो सिर्फ तागे से बनती है तो वो तागा बनों से बनाई गई है और इसके साथ पर जो जरी का एड़ान किया है तो उससे एक पार्टी लुका जाता है और जरी भी जो इसमें आरी का काम हुआ है बहुत ही महीन काम है और इसमें जो इन खोपियों के लावा ये पूरी साड़ियानोंखी है जो आपको लखनों के अलावा किसी भी दूसरी जगह पर देखने को नहीं मिलेगी